Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं और आपका यूट्यूब पर अपना यूट्यूब चैनल है, लेकिन अभी तक आपने अपने यूट्यूब पर अपनी पहली वीडियो नहीं डाली है, या फिर आपने नया नया अपना यूट्यूब चैनल बनाया है और आपने अभी तक अपने यूट्यूब चैनल पर कोई भी वीडियो नहीं डाली है क्योंकि आप डर रहे हैं कि मैं अपनी पहली वीडियो कैसे डालूँ, आपको समझ में नहीं आ रहा कि उसके लिए मुझे किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और अपनी वीडियो को अपलोड करने का सही तरीका क्या है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आपको अपने यूट्यूब चैनल पे अपनी पहली वीडियो को अपलोड करते टाइम किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और अपनी पहली वीडियो को अपलोड करने का सही तरीका क्या है, मैं आपको डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूं। और मैं सिर्फ आपको आसान पांच स्टेप्स के अंदर ये सिखा दूंगा, बिल्कुल इजी स्टेप्स मैं आपको सिखाऊंगा जिससे आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो। तो वीडियो छोटी सी है पर बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, कोई भी स्टेप मिस मत करिएगा। अगर आपने कोई भी स्टेप मिस किया तो हो सकता है अपनी वीडियो को सही तरीके से अपलोड ना कर पाएँ, इसलिए आपको पूरी वीडियो को देखना है। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं सबसे पहले स्टेप से। और पहला स्टेप क्या है, अपना जो आपकी वीडियो है, जो भी आप जिस टॉपिक पे वीडियो बनाना चाहते हैं उस टॉपिक का आपको सबसे पहले थंबनेल और टाइटल, ये दो चीज़ें आपको सबसे पहले बनानी है। वीडियो बनाने से भी पहले सबसे पहला स्टेप है आपको अपनी वीडियो का थंबनेल बनाना है, एक अच्छा सा थंबनेल क्रिएट करना है, क्योंकि आपको पता है कि जब भी आप अपनी वीडियो को अपलोड करेंगे तो उसका जो नोटिफिकेशन जाएगा उसमें सबसे पहले लोगों के सामने आपका थंबनेल आएगा और आपका टाइटल उसमें दिखाई देगा। उस पर ही अगर वो अगर अच्छा होगा तो उस पर ही क्लिक करके आपको व्यूज़ मिलेंगे, आपको उससे ढेरों व्यूज़ भी मिल सकते हैं और आपकी वीडियो वायरल भी उसी से हो सकती है। अगर आपका थंबनेल अच्छा होगा, जितना ज़्यादा अच्छा थंबनेल होगा उतने ज़्यादा व्यूज़ आप गेन कर पाएंगे, उतने ज़्यादा क्लिक्स उस पर होंगे और आपकी वीडियो पे व्यूज़ जो हैं, हो सकता है आपकी वीडियो वायरल भी हो जाए। तो आपको एक बहुत अच्छा थंबनेल बनाना है। आपने यूट्यूब चैनल तो बना ही रखा होगा किस कैटेगरी में बनाना है, ठीक है, वो आपने पहले क्रिएट कर रखा है। अब आपको अपनी वीडियो डालनी है उस टॉपिक से रिलेटेड, तो आपको उसका सबसे पहले थंबनेल बनाना है, उसके बाद उसका टाइटल लिखना है, ठीक है। ये इसका सबसे पहला स्टेप है, आपको वीडियो रिकॉर्ड करने से पहले ही इसे क्रिएट करना है। अब बात करते हैं दूसरे स्टेप के बारे में। तो दूसरा स्टेप क्या है कि आपको अपनी वीडियो की स्क्रिप्टिंग करनी है, मतलब आपको उस वीडियो में क्या-क्या लिखना है, क्या-क्या बोलना है, आपको अपनी वीडियो में, वो सब आपको एक लिख लेना है एक पेपर पे। अब यहाँ पे दो केसेस हैं, या तो अगर आपका चैनल वॉइस ओवर का है, मतलब आप अपनी वीडियोस में वॉइस ओवर करते हैं, सिर्फ वॉइस देते हैं, तब तो आप पूरी स्क्रिप्ट लिख लें और उसे बोलते जाएं अपनी वीडियो के अंदर, ठीक है। वॉइस ओवर करते हैं तो उसमें फेस तो दिखाने की ज़रूरत होती नहीं, सिर्फ आपको वॉइस देनी होती है, तो उसमें आप कंप्लीट स्क्रिप्ट लिख के उसे बोल सकते हैं। या फिर अगर आपका फेस कैम का वीडियो है, जैसे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, फेस वाली वीडियो बनाते हैं, तो उस केस में आपको पूरी स्क्रिप्ट लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पूरी स्क्रिप्ट लिखेंगे तो हो सकता है बार बार आप नीचे देख के बोलें, ठीक है, इस तरीके से देख के बोलें, या फिर हो सकता है आप बीच बीच में अटक जाएं। तो ऐसे केस में आपको क्या करना है, आपको अपनी स्क्रिप्ट्स में तीन चार पॉइंट्स को जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो आप अपनी वीडियो में जिन्हें अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं, उन तीन चार पॉइंट्स को आपको नोट डाउन कर लेना है और फिर आप एक दो बार नीचे देख सकते हैं। ऐसे बोल सकते हैं कि मैंने आपके लिए नोट डाउन करके रखे हुए हैं तीन चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, तो उनको आप पॉइंट्स को पढ़ के और उन्हें सामने देख के एक्सप्लेन कर सकते हैं। इस तरीके से आपको अपनी स्क्रिप्टिंग करनी है। अब आपका थंबनेल बन गया, टाइटल बन गया, आपकी वीडियो की स्क्रिप्टिंग हो गई। अब आपको अपनी वीडियो को रिकॉर्ड करना है, जो है आपका थर्ड स्टेप। तो तीसरे स्टेप के अंदर आपको अपनी वीडियो को रिकॉर्ड करना है। अब वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए आपको सबसे पहले अपने आसपास का एनवायरनमेंट देखना है कि जहाँ पे आप वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं वो आपकी जो वीडियो है वो देखने में कैसी लगेगी, उसका बैकग्राउंड कैसा लगेगा, उस चीज़ को आपको देखना है। और उसमें लाइटनिंग आपको देखनी है कि उसकी जो रोशनी है वीडियो में वो कम ज़्यादा तो नहीं आ रही है। अगर आपकी अच्छी रोशनी नहीं आ रही है तो आप किसी लाइट का यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास लाइट नहीं है, कोई लाइटिंग इक्विपमेंट नहीं है, तो आप सनलाइट में अपनी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो वहाँ से आप अपनी वीडियो को रिकॉर्ड करें। वीडियो को रिकॉर्ड करने के बाद आपको इसी के अंदर अपनी वीडियो को बार-बार प्ले करके देखना है। उसमें आपको अपनी साउंड क्वालिटी चेक करनी है कि आपने जो बोला है वो वॉइस आपकी कैसी आ रही है। अगर आपकी वॉइस अच्छी नहीं आ रही है तो आप किसी माइक का यूज़ करें। माइक अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते, परचेज़ नहीं कर सकते, तो आप एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। लेक्सस ऑडियो एडिटर एक बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन है ऑडियो एडिटिंग के लिए, तो इससे आपकी वॉइस की क्वालिटी है वो ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। और आप अपनी वीडियो को भी बार-बार प्ले करके चेक करें। इसके अलावा, ठीक है, जैसे कि आपकी वीडियो में आप देखने में जो आप बोल रहे हैं उसमें आप हिचक तो नहीं रहे, क्योंकि पहली वीडियो तो हो सकता है आपका कॉन्फिडेंस भी लो हो, आप इतनी अच्छी वीडियो क्रिएट ना कर पाएँ। इसलिए आपको अपनी वीडियो को देखना है। अगर उसमें गलती, अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं ये वाली वीडियो मैं नहीं डाल सकता, इसमें मुझे ये इंप्रूव कर सकता हूँ मैं, तो आप बार बार प्रैक्टिस करके अपनी पहली वीडियो को बनाएँ। आप जितनी बार प्रैक्टिस करेंगे, मान लीजिए आपने पहली बार जो वीडियो रिकॉर्ड करी और पाँच सात बार प्रैक्टिस करने के बाद जो सातवीं बार आप उसी वीडियो को रिकॉर्ड करेंगे तो आप उसमें इम्प्रूवमेंट अपने आप ही देखेंगे। जो आपने पहली वीडियो बनाई और उसी को आपने सातवीं बार रिकॉर्ड किया तो उसमें आपको खुद ही पता लग जाएगा कि मैंने कितना ज़्यादा इम्प्रूव कर लिया है। तो पहले जब भी आप वीडियो बनाएं तो आप प्रैक्टिस करके एक बार में वीडियो ना बनाएं अपनी पहली वीडियो, उसमें आप बार-बार प्रैक्टिस करें, अपनी वीडियो को बार-बार देखें कि मैं इसमें और क्या इम्प्रूव कर सकता हूँ, क्या ये इस तरीके से सही है।
जब आप पूरे सेटिस्फाई हो जाएं कि हाँ अब मैं इस वीडियो को यूट्यूब पर डाल सकता हूँ, तो आप उस वीडियो को ओके कर दें, तब आप रुक जाएं। तो अब फोर्थ स्टेप की बारी आती है। फोर्थ स्टेप है हमारा वीडियो की एडिटिंग करना। आपने सारी वीडियो बना ली, उसमें लाइटनिंग वगैरह सबको चेक कर लिया आपने, ठीक है। अब उस वीडियो को एडिट करना है आपको। एडिट करने के लिए अगर आप मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं तो काफ़ी सारी एप्लीकेशन हैं, जैसे काइन मास्टर है आपकी और वी एन एडिटर है, बहुत अच्छी है। कई लोग इन शॉर्ट से भी अपनी वीडियो को एडिट करते हैं। इसके अलावा अगर आप पीसी यूज़ करते हैं, लैपटॉप यूज़ करते हैं तो उसमें भी काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर्स आते हैं जिनको आप यूज़ करके, छोटे-छोटे सॉफ्टवेयर हैं जिनको आप यूज़ करके अपनी वीडियो में एडिटिंग कर सकते हैं। वीडियो में जितना अच्छा आप एडिट करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी ऑडियंस के साथ एंगेजमेंट बढ़ेगी, उतनी अच्छी आपकी वीडियो दिखाई देगी, उतनी अच्छी आपकी वीडियो की क्वालिटी दिखाई देगी और उससे आपके व्यूज़ उतने ज़्यादा इंक्रीज़ होंगे। अब बात करते हैं फिफ्थ स्टेप के बारे में, जो पांचवा और आखिरी स्टेप है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको अपनी वीडियो को अपलोड करना, ठीक है। ये इसका पांचवा स्टेप है, लेकिन वीडियो को आपको डायरेक्ट अपलोड नहीं करना है, आपको उससे पहले अनलिस्ट या प्राइवेट करके अपलोड करना है, ठीक है। जब आप अनलिस्ट करके उसे अपलोड करेंगे उसके बाद आप उसमें टाइटल, टैग्स, डिस्क्रिप्शन जो भी आपको चेंजेस करने हैं वो आप चेंजेस उसके अंदर कर लीजिए अच्छे से, ठीक है। उसमें अच्छे अच्छे टैग्स लगा दीजिए, उसमें टाइटल लिख दीजिए, मतलब आपको उसका कंप्लीट एसईओ करना है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, अपनी वीडियो का कंप्लीट एसईओ कर लेना है। उसके बाद अगर आप उसमें कुछ कोई कमेंट पिन करना चाहते हैं तो वो भी आप अनलिस्टेड है आपकी वीडियो, तो उसके अंदर आप अपना कोई भी कमेंट पिन कर सकते हैं। जैसे आप पहली वीडियो बना रहे हैं तो आप उसमें कमेंट कर सकते हैं कि ये मेरी पहली वीडियो है, ये आप लोगों को कैसी लगी, ठीक है। या फिर आप लिख सकते हैं कि इस वीडियो में मैंने जो भी बताया है उससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। या फिर आप ये मेरी पहली वीडियो है, मुझे सपोर्ट कीजिए, ठीक है। इस तरीके से आप लिख सकते हैं। और इस तरीके की वीडियो देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। या आप किस तरीके की वीडियो देखना पसंद करते हैं, इस तरीके के कमेंट्स आप अपनी पहली वीडियो के अंदर कर सकते हैं, ठीक है। जब आप अपनी कमेंट पिन कर लें, ठीक है, सब कुछ एसईओ पूरा कर लें, उसके बाद आप अपनी वीडियो को पब्लिक करें। अब पब्लिक करने के लिए भी आप काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं कि मैं किस टाइम अपनी वीडियो को डालूं, किस टाइम उसे पब्लिक करूं, ठीक है। तो उसके लिए कोई फिक्स टाइम नहीं है, आप किसी भी टाइम अपलोड कर सकते हैं। हाँ, इसमें आप एक चीज़ देख सकते हैं कि आपकी कैटेगरी जो है, आपके चैनल की जो कैटेगरी है वो किस तरीके की है। आप स्कूल वाले स्टूडेंट्स वालों के लिए वीडियो बनाते हैं, बच्चों के लिए, तो बच्चे स्कूल जाते हैं, वो 2-3 बजे आते हैं, ठीक है, तो वो उस टाइम आप वीडियो डाल सकते हैं। या फिर आप ऑफिस वाले जो लोग ऑफिस जाते हैं उस तरीके की कैटेगरी की वीडियो है आपकी, तो वो रात को फ्री हो पाते हैं, तो आप रात को अपनी वीडियो को डाल सकते हैं। या फिर आप महिलाओं के लिए बनाते हैं वीडियोज़, तो महिलाएँ दोपहर में ज़्यादा फ्री रहती हैं, तो दोपहर में आप अपनी वीडियो को डाल सकते हैं। इस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंग अपना शेड्यूल चेक कर सकते हैं, अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग अपनी टाइमिंग आप सेट कर सकते हैं। मॉर्निंग में डालनी है या इवनिंग में डालनी है, ऐसा कोई फिक्स नहीं है, आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, पर जो भी आप डालें वो रेगुलर रहें, फिर उसी टाइम पे डालें अपनी सारी वीडियोस, ठीक है। तो ये मैं वो पांच स्टेप्स थे जो आपको अपनी पहली वीडियो में बनाते टाइम ध्यान रखने चाहिए और पहली वीडियो आपको इस तरीके से अपने चैनल के ऊपर अपलोड करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ रहा है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.